तो हेलो दोस्तों, Fantastic Flavour Food में आप सभी का स्वागत है। आज उबले हुए आलू का इस्तेमाल करके हम 10 मिनट में बना करके तैयार करेंगे गर्मा गर्म चटपटा सा कुरकुरा सा ये नाश्ता, जिसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं या फिर शाम की छोटी मोटी भूख में भी ये नए तरीके का नाश्ता बना करके खा सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान से है और बहुत ही कम सामान से ये बन करके तैयार हो जाता है। तो चलिए आइए आज की ये मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे चार बड़े साइज़ के आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे एक से डेढ़ छोटा चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स जो होता है वो तीखा कम होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब ऐड किया है। आप तीखा अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ बारीक काट करके हरा धनिया ऐड कर देंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे या फिर एक छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच हम इसमें तेल ऐड कर देंगे। तेल ऐड करने से हमारा नाश्ता जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। अब इसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे इसमें बाइंडिंग के लिए मैदा। तो मैं यहाँ पे मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे गेहूँ के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आपके पास कॉर्नफ्लावर है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो ब्रेड क्रम्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। मैं बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट टेक्सचर और टेस्ट देना चाहती हूँ, इस वजह से मैंने यहाँ पे मैदे का इस्तेमाल किया है। तो लगभग एक कप के करीब यहाँ पे मैदा लग जाता है और इसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा ऑयल आधा चम्मच के करीब ऐड करके इसे स्मूथ कर देना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो यहाँ पे लगभग दो टेबल स्पून के करीब मैदा बच गया है एक कप में। तो जितना ज़रूरत लगे आप उस हिसाब से इसमें ऐड कर लीजिएगा। अब इसके बाद यहाँ पे एक मज़ेदार सी स्टफिंग बनाते हैं। बहुत ही नए तरीके की स्टफिंग आज मैं आपको बताने वाली हूँ, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा। तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे तेल ऐड करेंगे और इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। तो लहसुन का टेस्ट अगर आपको पसंद नहीं है तो इसे स्किप कर लीजिएगा, इसकी जगह पे ज़ीरा ऐड कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट करके ऐड कर दिया है। साथ ही दो मीडियम साइज़ के प्याज थे जिसे मैंने इस तरीके से लंबा लंबा पतला पतला स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो आप यहाँ पे चाहे तो प्याज को जो है थोड़ा सा महीन काट सकते हैं, जैसे बिल्कुल हम ऑमलेट वगैरह के लिए काटते हैं ना, बारीक चॉप कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे इसे हमें बिल्कुल भी कलर चेंज होने नहीं देना है, थोड़ा सा सौते कर लीजिए, हल्का सा जैसे ट्रांसलूसेंट हो जाएगा इसमें हम मन मुताबिक सब्जियाँ ऐड कर देंगे। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ लगभग दो चम्मच के करीब मैंने गाजर ऐड किया है, दो चम्मच के करीब ही शिमला मिर्च बारीक काट करके ऐड कर दिया है। इसे भी हल्का सा सौते कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब, और साथ ही यहाँ पे काली मिर्चों का पाउडर मैं आधा चम्मच ऐड करूँगी और इसी के साथ एक चम्मच हम यहाँ पे चाट मसाला ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे फ्लेम को लो कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे मसाले जो हैं वो बिल्कुल भी जले नहीं। तो लो फ्लेम पे हमें इसे चलाते हुए पका लेना है। तो थोड़ी सी सब्जियों को हमें गलने देना है।
इसके लिए हम इसे ढक करके दो मिनट पका लेंगे। तो अगर आप सब्जियाँ नहीं डाल रहे हैं तो आप इसे तुरंत के तुरंत बना लीजिए, दो मिनट भी नहीं लगेंगे आपको इसे भुनने में। तो यहाँ पे दो मिनट के बाद सब्जियाँ जो है थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई हैं। तो अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे चटपटे मसाले को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हमारा ये सीक्रेट मसाला जो है मैगी मसाला। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेम्पटिंग बन करके इसकी स्टफिंग तैयार होती है, बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करिएगा। बिल्कुल नए तरीके की स्टफिंग आज मैं आपको बता रही हूँ। इसके बाद यहाँ पे हमें दो मीडियम साइज़ के आलू को मैश करके ऐड कर लेना है। तो आलू को अच्छे से मैश कर लीजिए और इसके बाद इसे मिला लीजिए। जैसे ही ये सारे चीज़ें अच्छे से मिल जाएंगी, इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे भी दो सेकंड के लिए अच्छे से सौते कर लेंगे। और लीजिए, ये हमारी मज़ेदार सी चटपटी सी स्टफिंग तैयार है। अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा हाथों में ऑयल लगा लेना है, बिल्कुल एक से दो बूंद के करीब, और इसे अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। और इसके बाद जो हमने आलू वाला स्टफिंग तैयार करके रखा था और इसके बाद जो आलू वाली हमने लोई तैयार करके रखी थी, उसमें से थोड़ी सी लोई हमें निकाल लेनी है और इस तरीके से हाथों में थोड़ा सा चपटा कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल वीडियो में आप देख सकते हैं, बहुत ही आराम से आसानी से हो जाएगा। कोई बेलने के झमेला नहीं, कोई झंझट नहीं होगी, बहुत ही आराम से बहुत ही झटपट बन करके तैयार हो जाएगा। इसमें थोड़ी सी आलू की स्टफिंग रखेंगे और एक तरफ से उठाते हुए हमें इसे इस तरीके से सील कर लेना है। बहुत ही आराम से चिपक जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं खुलेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आराम से ये खुल खुलने वाले नहीं हैं, आराम से चिपक जाते हैं। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से। और ये मैंने एक बना करके तैयार कर लिया है, देख सकते हैं आप, देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। एक और मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, हाथों में इस तरीके से थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए, इसे हल्का हल्का इस तरीके से प्रेस करते हुए लंबा कर लीजिए, चपटा कर लीजिए और इसके बाद इसके बीच में स्टफिंग रख लेंगे और एक तरफ से हमें इसे उठाते हुए दूसरी तरफ इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, तो अगर स्टफिंग थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही आराम से एडजस्ट हो जाता है क्योंकि ये बहुत ही मुलायम, बहुत ही सॉफ्ट रहता है। तो इसी तरीके से हल्का सा इसे शेप अप कर दीजिए और ये देखिए बन करके यह बहुत ही खूबसूरत सा ये हमारा नाश्ता तैयार हो गया है।
इस तरीके से बना लीजिए और आप चाहे तो इसे फ्रीजर में दो दिन के लिए या तीन दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में।
चलिए अब अपने नाश्ते को कुरकुरा, टेस्टी और मज़ेदार बना लेते हैं। तो इसके लिए हमने तेल गरम कर लिया है। तेल जैसे ही गरम हो जाएगा हमें इसमें एक एक करके इसे ऐड कर देना है और यहाँ पे फ्लेम को हमें मीडियम से लो रखना है। तो आप अगर इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ऊपर से तो ये क्रिस्पी हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे, इसीलिए हमें इसे मीडियम से लो फ्लेम पे फ्राई करना है। पहले आप लो फ्लेम रखिए, थोड़ा सा जैसे ही कलर आ जाए इसके बाद आप फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और इसी तरीके से एक एक करके बनाते जाएंगे और एक एक उलटते जाएंगे जैसे जैसे इनका कलर चेंज होते जाएगा और इसी तरीके से हम सारे फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इनका कलर बहुत ही बढ़िया आया है। इसी तरीके से हम सारे बनाएंगे
और एक एक करके इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आज की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इस रेसिपी के लिए एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। इसी तरीके से आप भी मज़ेदार से snacks को बनाइए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए। रोज़ रोज़ अगर आप वही नाश्ता दे करके बोर हो गए हैं या फिर बच्चे भी रोज़ रोज़ वही नाश्ता खा करके बोर हो गए हैं तो एक बार उन्हें इस तरीके से बना करके देखिए, दीजिए, बच्चे बहुत ही खुश हो जाएंगे। और मेहमानों को भी अगर आप चाहें तो इस तरीके से झटपट से ये नाश्ता बना करके प्रेजेंट कर सकते हैं और यकीन मानिए उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने इसे आलू से बनाया है। चलिए मिलते हैं कल सुबह नौ बजे एक और रेसिपी के साथ। Till then take care and bye.